नाबालिग बच्चे हैं जिनको बचपन से mobile की आदतें लगी हुई हैं, उनको इस प्रकार का ही डिवाइस दें जिस प्रकार से कि किसी प्रकार का उसमें उनके उस डिवाइस से यूपीआई के ट्रांजैक्शन की जो है कोई जानकारी उसमें उपलब्ध ना हो।
नहीं, उन बच्चों से बस इतनी जानकारियाँ हैं कि उतनी ही चीज़ें आप अपने यूज़ में लेके आएँ जितनी आपकी आवश्यकता है।
घोर निंदनीय है कि सुप्रीम कोर्ट की किसी प्रकार की वेबसाइट को हैक कर लेना।
क्या होता है जैसे लड़कियों के साथ कि उनकी जस्ट फ़ोटो के साथ उसको एआई के द्वारा उसको मैनिपुलेट करा के चेंज कर देते हैं और फिर उनसे रुपए मांगते हैं।
और जहाँ तक हम जानते हैं कि cybercrime का कैपिटल रहा है जामतारा।
इस वक्त हम lucknowuniversity के कैंपस पर खड़े हैं। यहाँ पर तमाम युवा देखने को मिल रहा है जो जानकार है, जो पढ़े लिखे हैं। तमाम इन सब के बावजूद हमारे देश में cybercrime की घटनाएं बढ़ती चली जा रही हैं। तो आइए यहाँ पर लोगों से बात करते हैं, उस बारे में जानते हैं कि आखिर gaming के ज़रिए और तमाम ऐसी whatsapp link के ज़रिए आखिर क्यों ये घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। आपका नाम?
मेरा नाम अनिवेश सिंह है।
अनिमेश जी, ये बताइए कि जिस तरह की हम cybercrime में एक दुर्घटना देख रहे हैं बहुत सालों से, आखिर जब तक लॉकडाउन के बाद से cybercrime बढ़ गए, तो उसमें कुछ आप अपनी राय या फिर कुछ कहना चाहेंगे?
cybercrime तो पिछले कुछ दिनों में घटना काफ़ी बढ़ी है और जहाँ तक हम जानते हैं कि cybercrime का कैपिटल रहा है जामतारा। तो cybercrime जो पहले जो होते थे कि नॉर्मली आपको फ़ोन करके आपका एटीएम पिन लेकर के लोग पैसा ले लेते थे, अब वो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो गई, एनहांस हो गई हैं कि अब फ़ोन करके आपको आपके बच्चे की आवाज़ सुना रहे हैं कि आपका बच्चा कहीं पकड़ा गया है। अभी मेरे मैंने भी किसी के साथ देखा था कि उनको सीबीआई से फ़ोन आता है कि आपकी बेटी ड्रग्स के साथ पकड़ी गई है और उनकी बेटी कोचिंग में थी, उन्होंने फ़ोन नहीं उठा, उसकी बेटी फ़ोन नहीं उठा पाई, जिसकी वजह से उन्हें डेढ़ लाख रुपए उनको देने पड़े। और उन्होंने कंप्लेन वम्प्लेन भी की तो वो नंबर राजस्थान का मिला। तो इस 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 वजह से मैं यही कहना है कि लोगों को सतर्क रहने की बहुत ज़रूरत है और ये जो भी टारगेट कर रहे हैं वो किसी पर्सनल को लेकर टारगेट कर रहे हैं जिससे आदमी सोच भी नहीं पा रहा है कि मेरा मतलब ये कुछ वो भी हो सकता है, स्कैम हो सकता है।
देखा जा सकता है कि whatsapp तमाम ग्रुप बनते हैं यूनिवर्सिटीज़ में, उस ग्रुप में कहा एक link आती है और कहा जाता है कि अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो आपको पाँच लाख रुपए या दस लाख रुपए मिलेंगे, और उसके बाद कुछ बच्चे उसमें क्लिक करके उनके अकाउंट से कुछ पैसे ले लिए जाते हैं। तो उस पर कुछ
अभी लखनऊ की भी घटना हुई थी जहाँ तक मैंने सुनी थी कि इंटीग्रल के कुछ आसपास के छात्र या कुछ इसमें सम्मिलित थे जिन्होंने एक डॉक्टर के द्वारा डॉक्टर से पैसे वैसे निकाले। और रही बात whatsapp पे जो link आते तो हमें सबको एक सतर्क रहना होगा, हम सब पढ़े लिखे हैं यहाँ पे। whatsapp जो चला रहा है मतलब नॉर्मल इंसान नहीं पढ़ा लिखा है, थोड़ा उसको पता है और आजकल जो भी घटनाएं हो रही है उसको देख के वो समझ सकता है और इस पर प्रतिक्रिया ये करे कि ऐसे कोई भी link हम ना खोलें, जो link वेरीफाइड ना हो उनसे हम दूर रहें, उन्हें टच भी ना करें, उन्हें link खोलना ही नहीं है हमें, सबसे मेन चीज़।
एआई के बारे में क्या कहना चाहिए? जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि एआई बढ़ चढ़ के अब लोग हिस्सा लेना चाह रहे हैं और एआई एक ऐसी चीज़ है कि जिस तरीके से एआई से ये जान ही नहीं पाएंगे कि हाँ भाई ये वही इंसान जिससे हम बात करें या कोई और है।
एआई कहीं न कहीं अगर अच्छी चीज़ है तो एआई का दुरुपयोग भी बहुत सारे हो रहे हैं। आपने हाल के समय में देखा होगा कि एआई से अ, कुछ लोग वीडियो बना लेते हैं, किसी और का चेहरा कहीं और जोड़ लेते हैं। तो एआई का सही इस्तेमाल भी है, बहुत सारी चीज़ों में आप सही इस्तेमाल कर सकते हैं। बट होता है ना भा- मतलब कहते हैं कि कोई चीज़ अगर नहीं आती तो उसका सही इस्तेमाल होने से पहले उसके गलत इस्तेमाल पहले लोग ढूंढ लेते हैं। तो एआई का इस्तेमाल अगर सही से किया जाए तो काफ़ी अच्छा है अगर और दुरुपयोग तो बहुत सारे हैं इसके।
आपका नाम?
पार्थ यदुवंशी।
किस चीज़ की पढ़ाई कर रहे हैं आप यहाँ पे?
मैं एलएलबी ऑनर्स मैं सेकेंड ईयर में हूँ अभी।
आप एलएलबी के छात्र हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारा आज के डेट में जो मुद्दा हम जिससे रिलेटेड लोगों से आज के student में लोगों से बात करना चाह रहे हैं वो ये है कि जिस तरीके का cybercrime हो रहा है उस तरीके से आप लोगों को क्या सतर्कता देना चाहेंगे?
एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि लोगों को अवेयरनेस का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि लोगों को पता ही नहीं है कि सही क्या है गलत क्या है। उनको ईज़िली बेवकूफ़ बना लिया जाता है लोगों को मतलब परसुएट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको लॉज मतलब जानने पड़ेंगे कि अगर आपके साथ हुआ है तो आपको कहाँ कंप्लेन दर्ज करानी है, क्या उसके मेजर्स लेने हैं, कहाँ पुलिस पर कंप्लेन करानी है। दूसरा कई सारे नए लॉज अभी आईपीसी से बीएनएस आया है तो फिर उसमें कई नए लॉज आए हैं तो आपको वो थोड़ा जानना चाहिए।
कोई आपके जानने वालों में किसी से ये cybercrime की कोई दुर्घटना?
हाँ, मतलब कई बार क्या होता है जैसे लड़कियों के साथ कि उनकी जस्ट फ़ोटो के साथ उसको एआई के द्वारा उसको मैनिपुलेट करा के चेंज कर देते हैं और फिर उनसे रुपए मांगते हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें आपको स्टैंड लेना पड़ेगा कि you have to complain to the authorities और पुलिस में कंप्लेन करना पड़ेगा और अब ऐसे डर के रुपए दे के फिरौती दे के कोई काम नहीं चलने वाला है, तो आपको इसमें फ़ाइट करना पड़ेगा। और ये बहुत ही रोज़ ही न्यूज़पेपर में तो आता रहता है।
सर आपका नाम?
अतुल कुमार शुक्ला है।
आप यहाँ के छात्र हैं?
हाँ, पूर्व छात्र थे, अभी पीएचडी के लिए अध्ययनरत के लिए हम लोग पढ़ाई चल रहे हैं, अभी काम आया
क्या करते हैं आप?
है। हम लोग छात्र ही हैं और साथ साथ राजनीति भी कर रहे हैं, छात्र राजनीति।
हम ये चाहेंगे कि आप अपने छात्रों को क्या बताना चाहेंगे कि जिस तरीके के लोगों के साथ cybercrime हो रहा है, बच्चे ज़रा सी link ओपन करने के चक्कर में उनके अकाउंट से पैसे छीन ले, ले लिए जाते हैं, तो उससे वो कैसे बचें?
नहीं, उन बच्चों से बस इतनी जानकारियाँ हैं कि उतनी ही चीज़ें आप अपने यूज़ में लेके आएँ जितनी आपकी आवश्यकता है। आप अनावश्यक ऐसे ऐप के ऊपर ना जाएं या ऐसे link को ना क्लिक करें जो आपके यूज़ में नहीं है। बच्चे क्या होते हैं, अत्युत्साह में आके कभी कभी होते हैं कि ये भी चीज़ है, ये चीज़ है, इससे इतने मिल रहे हैं, रिवार्ड मिलेंगे इससे इतने, कई किस्म के फंसाने वाले तरीके प्रोपेगेंडा अपना रही है आजकल जालसाज जो है, तो उन सबसे मेरा बस इतना मानना है, उनसे कहना है कि बच्चों बस उतनी चीज़ में ही फंसो जो तुम्हारे लायक हो, एजुकेशनल फील्ड से हो या कहीं तुम्हारी कोई किसी ऐप से हो, तो उस चीज़ को ही खाली देखो जो, और वो भी एश्योर ऐप देखो।
सर आपका नाम क्या है?
मेरा नाम एडवोकेट आदर्श सिंह है।
आप एडवोकेट हैं। क्या ऐसे लॉज हैं आप लोगों को बताना चाहेंगे कि जिससे अगर उनके साथ cybercrime होता है तो किन चीज़ों का सामने से बचें?
जी आ, मैं आपके चैनल के माध्यम से अपने प्रदेश के और भारत के जनतावासियों को मैं बताना चाहता हूँ कि यदि किसी के साथ किसी प्रकार का साइबर अपराध, यदि किसी के साथ किसी प्रकार का साइबर अपराध हो तो उसके लिए लॉज हैं। IT act two thousand के तहत इसमें एफआईआर पंजीकृत की जाती है। इसमें फिर 2008 में IT act में कुछ अमेंडमेंट आए, उस अमेंडमेंट के साथ कुछ आईपीसी की धाराएं भी इसमें ऐड की गई। पहले आईपीसी की धाराएं इसमें 2000 IT act 2000 जब बना था इसमें कुछ आईपीसी की धाराएं नहीं थी। 2008 में IT amendment हुआ तो 2008 के बाद से 43 सी है, छाछठ A B C D I T act की कुछ धाराएं हैं और उसके बाद इसमें 268 एक आईपीसी की धारा है जिसके तहत किसी प्रकार का साइबर अपराध, किसी प्रकार का आपके खाते से पैसा ट्रांसफ़र कर लिया गया हो, किसी link के माध्यम से अगर आपसे पैसा ट्रांसफ़र कर लिया गया हो, किसी प्रकार का झांसा दे करके आपके खाते में पैसा ट्रांसफ़र करा लिया गया हो, किसी प्रकार की एआई के माध्यम से अगर आपके कुछ फेक वीडियोज़ बन जा रहे हैं तो बिल्कुल इसमें विधि का बहुत मजबूत कार्रवाई इसमें इसमें जिसमें आईपीसी 428 भी इसमें IT act में आ जाता है और <clears throat> IPC की धारा 268 में तीन साल की कारावास है, उसके साथ आर्थिक दंड भी है। इसके तहत जो है लोगों को न्याय दिलाने की एक प्रक्रिया जो है इस विधि में है।
एक वीडियो है बच्चे की पचानबे से छियानबे लाख रुपए उसके gaming के ज़रिए उसके अकाउंट से खाली कर दिए गए, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल, मैं उन परिजनों को आपके चैनल के माध्यम से बताने की कोशिश करूंगा कि जो नाबालिग बच्चे हैं जिनको अपने भविष्य के बारे में और अपने भला और बुरा के बारे में चेतना नहीं है, सोचने की क्षमता नहीं है, उनको किसी भी इस तरीके का जो है mobile डिवाइस या लैपटॉप डिवाइस बिल्कुल ना दें जिसमें कि आजकल यूपीआई सबसे बड़ा IT act का जो अपराध हो रहा है वो यूपीआई के माध्यम से हो रहा है। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से उन अभिभावकों को बताने अवगत कराने का प्रयास करूंगा कि जो नाबालिग बच्चे हैं जिनको बचपन से mobile की आदतें लगी हुई हैं, उनको इस प्रकार का ही डिवाइस दें जिस प्रकार से कि किसी प्रकार का उसमें उनके उस डिवाइस से यूपीआई के ट्रांजैक्शन की जो है कोई जानकारी उसमें उपलब्ध ना हो, कोई माध्यम उसमें उपलब्ध ना हो। जिस प्रकार से गेम है, बच्चे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, तमाम वेब डेवलपर हैं जो इस तरीके के कुछ गेम बनाए हैं जिस जिसमें कि पहले ही उस गेम के कुछ टर्म्स एंड पॉलिसीज़ के थ्रू जो है अकाउंट वगैरह को वो उसमें कनेक्ट करा लेते हैं, जिससे गेम के एक एक स्टेज को खरीदने के लिए पहले कम पैसों का जो है प्रलोभन दिया जाता है उस वेबसाइट के माध्यम से, उस gaming वेब के माध्यम से प्रलोभन दे करके बच्चों को वो गेम खेलना अच्छा लगता है। वो स्टेजेस पार करने के लिए कुछ पेमेंट डॉलर्स में करे जाते हैं, यूरो में करे जाते हैं, रुपए में करे जाते हैं, तो जिससे उनका यूपीआई link हो जाता है।
आज ही न्यूज़ में आया है कि सुप्रीम कोर्ट का यूट्यूब चैनल हैक हो चुका है। जब इतने बड़े सुप्रीम कोर्ट के साथ इतनी बड़ी घटना हो सकती है तो आम जनता इससे कैसे बचेगी?
बिल्कुल, ये बहुत बड़ी चुनौती है चूँकि सुप्रीम कोर्ट के सामने कि
ये लोगों की सेफ्टी को लेकर के बात हो रही है।
ये बहुत बड़ा चुनौती है, इस पर सरकार को कुछ कठोर से कठोर कदम उठाना चाहिए। जिस प्रकार से मौजूदा बीजेपी सरकार, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार से डिजिटल इंडिया को प्रमोट किया, डिजिटल इंडिया के माध्यम से लोगों को digital payment, digital advertisement, digital जो है सोशल मीडिया प्रोफाइल, जिसके माध्यम से बहुत अच्छी चीज़ें हो रही हैं, तो इसके काफ़ी ड्रॉबैक भी हैं। लेकिन मौजूदा सरकार ने जिस हिसाब से इसके फीडबैक, गुड फीडबैक के बारे में सोचा, इस, इसी तरीके से इसको ड्रॉबैक के बारे में भी इस पर विचार, कठोर विचार करना चाहिए, चूँकि ये बहुत घोर निंदनीय है कि सुप्रीम कोर्ट की किसी प्रकार की वेबसाइट को हैक कर लेना, ये हम भारत आम जनमानस के लिए बहुत बड़ी चुनौती है कि जब सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट को हैक कर लिया जाता है तो आम जनता, हम लोग तो कुछ नहीं है सुप्रीम कोर्ट के आगे।